Good morning students, LAKSHYA में आप सभी का स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे हैं क्लासिफिकेशन ऑफ optical fiber, जिसमें पिछले वीडियो में हम लोगों ने स्टेप इंडेक्स फाइबर और ग्रेडेड इंडेक्स फाइबर के बारे में सीखा। अभी के वीडियो में हम लोग SINGLE MODE fiber और MULTI MODE fiber के बारे में जानेंगे। ठीक है, SINGLE MODE fiber क्या होता है और, अ, क्या क्या इसके मेन मुख्य बातें हैं, इसको समझेंगे। और दूसरा MULTI MODE fiber क्या होता है, इसकी मुख्य बातें क्या है, इसको भी समझेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन दोनों का तो हम लोग पिछले वीडियो में अच्छे से देखे, डिफरेंस के रूप में भी समझे, इसको भी उसी तरीके से हम लोग समझेंगे। आपके सामने इमेज आएगा और इमेज को आप देखेंगे और लास्ट में दो इमेज अलग-अलग आएंगे, one by one, side by side, और उससे आप उसका अंतर निकालेंगे। तो पहले हम लोग पढ़ेंगे SINGLE MODE fiber। SINGLE MODE fiber, ठीक है, एक ऐसा फाइबर जिसमें एक ही तरह के मोड ऑफ प्रोपगेशन होते हैं। प्रोपगेशन मतलब किसी भी optical fiber में, यदि किसी optical fiber में मैं रे देता हूँ तो कितने तरह से दे सकता हूँ, ठीक है, अलग-अलग तरह से दे सकते हैं, सीधा भेज सकते हैं, जिगजैग पाथ में भेज सकते हैं, हेलिकल भेज सकते हैं, मैं बहुत सारे तरीके का प्रयोग कर सकता हूँ। ठीक है, यानी प्रकाश की किरण कितने अलग-अलग तरीके से भेजी जा सकती है, तो जितने अलग-अलग तरीके से भेजी जा सकती है उसे कहते हैं मोड ऑफ प्रोपगेशन। याद रहेगा, क्या बोले, मोड ऑफ प्रोपगेशन। ठीक है, प्रोपगेट कराना, प्रोपगेट मतलब किसी भी लाइट को आगे की तरफ ले जाना। तो भाई प्रोपगेट कराने का तरीका अलग-अलग होता है। देखिए अभी, अभी, आ, इसके पिछले वीडियो में हम देख रहे थे जिगजैग पाथ बन रहा था, ये एक स्पाइरल बन रहा था, एक सीधी रेखा में चलने वाला लाइट भी होता है। तो अलग-अलग है। जैसे मैं लेज़र लाइट का प्रयोग कर लिया, तो आप लेज़र हमसे पढ़े हैं, लेज़र, लेज़र में क्या होता है कि आपका लाइट एकदम सीधी रेखा में चलता है, ना तो ऊपर नीचे कहीं पर इधर उधर डिस्पर्स नहीं होता है। तो इसमें जो है SINGLE MODE fiber में, SINGLE MODE fiber में propagation of trans, mode of propagation, ठीक है, आ, single mode of, only one, only one mode of propagation is possible, एक ही तरह के propagation, mode of propagation possible है। दूसरा है SINGLE MODE fiber जो है उसका डायमीटर है 10 माइक्रोमीटर, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, SINGLE MODE fiber का डायमीटर कितना होना चाहिए, 10 माइक्रोमीटर होना चाहिए। आइए, the difference between the refractive index of core and cladding is very small. Important point यही है, दो तीन पॉइंट ही तो इसके इंपॉर्टेंट है, इसको समझना है। Core and cladding, core and cladding मतलब देखिए यहाँ पर जो मैं बना रहा हूँ ये है कोर और इसके ऊपर मैंने बनाया क्लैडिंग।
ये क्लैडिंग है और ये है कोर। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन वन था और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन टू था। तो कहता है कि यदि मैं SINGLE MODE फाइबर लेता हूँ तो इन दोनों का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का अंतर होगा, डिफरेंस होगा, वो बहुत कम होगा। मतलब इन इसका और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लगभग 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 बराबर माना जाता है, ठीक है। तो बहुत कम अंतर होता है किसमें, SINGLE MODE फाइबर में, ठीक। लेकिन यहीं पर जब MULTI MODE अभी थोड़ी देर में पढ़ेंगे तो बताएंगे इन दोनों के बीच का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का जो अंतर होगा वो ज़्यादा होगा, ठीक है। तो चलिए उसको तो उस समय आएंगे तो पढ़ेंगे ही, आगे बढ़ते हैं। चौथा पॉइंट है, आ, कहता है in SINGLE MODE fiber there is no dispersion, so these are suitable for communication. इसमें एक शब्द आया डिस्पर्सन। कौन सा शब्द आया? डिस्पर्सन। इसको समझते हैं। डिस्पर्सन का हिंदी क्या होता है? डिस्पर्सन, ठीक है। डिस्पर्सन, डिस्पर्सन को बोलते हैं बिखराव। यानी आप किसी प्रकाश की किरण को कहीं दे रहे हैं और वह प्रकाश की किरण बिखर जाएगी तो भाई लंबी दूरी तक जा पाएगी? नहीं जा पाएगी, ठीक है। अब आप सोचिए कि आ, एक क्वेश्चन है मेरे पास कि जो ट्रेन का सिग्नल होता है वो रेड लगाया जाता है रोकने के लिए, ऐसा क्यों? सोच के बताइए। तो एक मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, मेरी बात को सुनिए। मान लिया मेरे पास जो ट्यूबलाइट जल रहा है या मेरा बल्ब जल रहा है, इन लोग बिखा लाइट को बिखेर देते हैं, बिखेरते हैं ना, ठीक है। तो बस कमरे तक ही लाइट रहता है। लेकिन अगर इनकी लाइट को समेट दिया जाए और एकदम दूर तक भेजा जाए तो लंबी दूरी तक जाएगा। डिस्पर्सन का मतलब बिखराव होता है। यदि मैं मान लिया इस लाइट का मैं मैसेज है और भेज रहा हूँ तो भाई ये लोग बिखर गया यहीं पर इतना सारा रूम में, तो भाई ज़्यादा दूर तक नहीं जाएगा, ये रूम तक जाएगा या रूम के बगल वाले रूम तक जाएगा, ठीक है, लंबी दूरी तक नहीं जाएगा। इसका मतलब हम आपको ये बताना चाह रहे हैं कि SINGLE MODE फाइबर में डिस्पर्सन बहुत कम होता है, इसीलिए डिस्पर्सन मतलब प्रकाश का जो बिखराव है वो कम होता है, इसीलिए वह लंबी दूरी तक जा सकता है और कम्युनिकेशन में काम आ जाता है। तो सर इसके बाद एक पढ़ाइएगा MULTI MODE फाइबर, उसमें क्या उल्टा होता है? तो हाँ, उसमें उल्टा होता है। उसमें बताएंगे डिस्पर्सन ज़्यादा होता है और उसका उपयोग कम्युनिकेशन के लिए करते ही नहीं, कि लंबी दूरी तक जाएगा ही नहीं, मेरा प्रकाश का बिखर जाएगा रास्ते में ही, तो फिर हम क्यों कम्युनिकेशन के लिए प्रयोग करेंगे। ठीक, आगे बढ़ते हैं। लास्ट पॉइंट है इसका, the process of launching of light into SINGLE MODE fiber is very difficult. ठीक है, ध्यान दें, launching of light, SINGLE MODE में लाइट का लॉन्चिंग मतलब जो प्रोपेगेशन हम कराते हैं उस शुरुआत में देने का काम थोड़ा टफ होता है, ठीक है, बहुत सेटिंग करके उसमें लाइट के एंगल को सेट करके दिया जाता है ताकि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो।
तो कह रहा है कि इसमें जो लाइट देने की प्रोसेस है, लाइट देने का जो प्रोसेस है launching of light single mode में बहुत डिफ़िकल्ट है, क्योंकि इसका डायमीटर भी छोटा होता है और एंगल भी सेट करना है तो बहुत डिफ़िकल्ट होता है। ठीक है, ध्यान देंगे। तो अब आते हैं MULTI MODE fiber. जैसा कि हम लोग पिछले वाले वीडियोस में किए थे SINGLE MODE और MULTI MODE अगल बगल, वैसे ही आपके पास SINGLE MODE और MULTI MODE एक जगह आ गया। अब आप SINGLE MODE को पढ़ते जाइए, मैंने अभी SINGLE MODE पढ़ाया, उसी का एकदम सेम लाइन सेम के साथ, खाली डेटा चेंज है, MULTI MODE में है। पढ़ के देखिए तो क्या लिखा, SINGLE MODE में क्या पढ़े थे, in SINGLE MODE optical fiber only one mode of propagation. तो उधर क्या लिखता है, ठीक है, many number of mode of propagation are possible, मतलब उसमें जिगजैग पाथ भी होगा, हेलिकल भी होगा, स्पाइरल भी होगा, ये स्ट्रेट लाइन भी होगा, बहुत सारे तरीके से हम उसमें, ठीक है, वेव्स को भेज सकते हैं। Many number of mode of propagation बोलते हैं इसे। देखिए इधर जो डायमीटर था वो 10 माइक्रोमीटर, उधर वाला का डायमीटर यानी MULTI MODE का डायमीटर कितना दिया है, 50 से 200 माइक्रोमीटर। ठीक है, आइए, the difference between the refractive index of core and cladding is very small. उधर क्या लिखा है पढ़िए, the refractive index of, uh, core and cladding is very large, बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, compare to SINGLE MODE, SINGLE MODE से ज़्यादा होता है। आगे इधर, ए, SINGLE MODE में क्या लिखा है, the process of launching of light into SINGLE, uh, mode very difficult. उसमें जो process of launching of light है बहुत ही ईजी होता है। ला एक है बीच में डिस-, डिस्पर्सन वाला, याद कीजिए डिस्पर्सन MULTI MODE में पढ़िए, due to MULTI MODE transmission dispersion is large, dispersion बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए इसका उपयोग लंबी दूरी की कम्युनिकेशन में नहीं होता है, लंबी दूरी की कम्युनिकेशन में संभव नहीं है। तो आपके सामने मैंने एक, अ, अंतर के टाइप में डेफिनेशन भी रख दिया और अंतर भी बना दिया, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हैं, अंतर भी है और डेफिनेशन भी है। बहुत अच्छे से इसको नोट डाउन कीजिए कॉपी में, और एग्जाम में अंतर भी आ सकता है लिखने के लिए, या ठीक है बोलेगा कि अलग-अलग के बारे में डिफाइन करो, तो भाई वो अंतर वाला को क्यों लिखोगे, एक साइड में जो है वही लिखोगे, ठीक है। अब है, ठीक है, एक लास्ट टॉपिक बच जाता है आपको, एप्लीकेशन ऑफ optical fiber. क्या है, एप्लीकेशन ऑफ optical fiber, ठीक है, एप्लीकेशन ऑफ optical fiber. तो अभी आपके पास एक फोटो आ रहा है, इसमें बहुत सारे ऑप्टिकल्स, optical fiber के एप्लीकेशंस हैं। आप इसमें देखिए, मैंने लगभग मैक्सिमम जगह पर जहाँ जहाँ optical fiber use होता है उनके नाम लिख रखे हैं। आप इसमें से चुन करके 10, 12, 5, 8, 7 जितना लिखिएगा बस आपका एप्लीकेशन हो गया। तो।
आपके पास जो आ रहा है उसमें लिखा है optical fibre are extensively used in communication system. Obvious सी बात है, हम लोग जो optical fiber बनाए हैं वो कम्युनिकेशन के लिए ही यूज होता है। ठीक है, मैं इस साइड खड़ा हो जाता हूँ, दोनों साइड फोटो आएंगे जिसमें कि आप दोनों साइड में एक साइड एग्जाम्पल भी देखते रहिएगा। कोशिश करूँगा कि हर के एग्जाम्पल आपको दिखा दूँ। कम्युनिकेशन में भी यूज्ड होता है। ठीक है, जैसे अभी मेरे घर में नेट जो आ रहा है वो इंटरनेट जो optical fiber केबल से आ रहा है, तो ये एक प्रकार का कम्युनिकेशन हुआ। Optical fiber used in exchange of information between different computers. आपको बता दूं, दो कंप्यूटर के बीच में यदि मैं कोई डेटा का ट्रांसफरिंग करता हूं तो optical fiber से आसानी से और फास्ट मोड में हो जाता है। आप इसको नहीं पता नहीं optical fiber से कभी डेटा ट्रांसफ़र होते देखे हैं या नहीं देखे हैं, लेकिन अब देखने को मिलेगा, कोशिश कीजिएगा। तीसरा, optical fiber are used for exchange information in cable television. अरे घर में जो केबल टीवी आता है वो भी optical fiber जैसा ही होता है, वो भी optical fiber ही है। मैक्सिमम आज आपको optical fiber ही लगता है। स्पेस व्हीकल मतलब अंतरिक्ष में जो गाड़ियाँ जाती हैं उसको स्पेस व्हीकल बोलते हैं। सबमरीन्स में भी इस optical fiber का प्रयोग किया जाता है। अगला है optical fiber are used in industry in security alarm system. हाँ, ये इंपॉर्टेंट है, सिक्योरिटी अलार्म सिस्टम में optical fiber बहुत जल्दी आवाज़ आने के लिए देर ना हो, इसके लिए सिक्योरिटी अलार्म सिस्टम में, इंडस्ट्री में सिक्योरिटी अलार्म सिस्टम में होता है। प्रोसेस कंट्रोल में भी होता है। प्रोसेस कंट्रोल एक मशीन है, सारे सिस्टम है, बड़े-बड़े इंडस्ट्री में इसका यूज होता है। ये सब शब्दों को आप आगे चल के सीखेंगे, मैं अभी बोलूँगा तो बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आएगा। ठीक है, इंडस्ट्री, ऑटो मशीन्स, ये सब जो है आपको आगे मिलेंगे। Industrial auto machine, alarm, security industry in alarm system, process control, ये सब आगे मिलेगा। बड़े-बड़े इंडस्ट्री में ऐसे शब्दों का प्रयोग होता है। Optical fiber are used in the pressure sensor in biomedical and engine control. आपको मालूम है आजकल जितनी गाड़ियाँ बन रही है उनके इंजन को कंट्रोल करने के लिए हम लोग इस optical fiber का प्रयोग कर रहे हैं एकदम। ठीक है, तो अब बोले हम देखे नहीं हैं, तो अभी हम लोग को एप्लीकेशंस वहाँ मिलता ही नहीं है, क्योंकि वो सब गाड़ियाँ हमारे आसपास नहीं आती हैं। हम लोग तो सिंपल सिंपल सी हीरो की गाड़ी, होंडा की गाड़ी या फिर टीवीएस की गाड़ी यूज़ करते हैं, या फिर बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ, आपके पास कार भी है तो बहुत महंगी नहीं है। कुछ महंगी गाड़ियाँ होती है जिसमें optical fiber use होता है इंजन को कंट्रोल करने के लिए। Okay, optical fiber used in medicine, fabrication in endoscopy for the visualization of internal part of human body. आपको मालूम होना चाहिए कि हमारे बॉडी के अंदरूनी भाग, हम लोग के बॉडी के अंदरूनी भाग का कोई भी पार्ट को देखना होगा तो इंडोस्कोपी उसका नाम है। मेडिकल टर्म है कौन सा? इंडोस्कोपी। इंडोस्कोपी दुकान जाके आप डॉक्टर से बोलेंगे इंडोस्कोपी करा के लाइए, अगर आपके पेट में कुछ चला गया तो इंडोस्कोपी होता है, जिससे हम विजुअलाइज कर सकते हैं, देख सकते हैं कि आपके बॉडी में कोई चीज़ कहाँ है। जैसे एक आदमी, एक बच्चे ने कांटी खा लिया था तो कांटी आपके पेट में गया, ठीक है, तो वो पेट के इंटेस्टाइन जो हमारे पास है उसमें धीरे धीरे बढ़ रहा था, गलती से इधर उधर टेढ़ा मेढ़ा होता तो उसका इंटेस्टाइन कट जाता, इसलिए उसको विजुअलाइज किया जा रहा था कि अच्छे से धीरे धीरे निकल रहा है या नहीं ले, तो इंडोस्कोपी करके ही निकाला जाता है, देखा जाता है, निकाला नहीं जाता, देखा जाता है, विजुअलाइज किया जाता है, सिर्फ देखा जाता है। Sensing application of optical fibre are, sensing application of optical fibre are, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट सेंसर, कहाँ कहाँ सेंसर में यूज होता है optical fiber वो देख लीजिए। Displacement sensor, fluid level detector, liquid level sensor, temperature and pressure sensor. ये आपको अगर आप इलेक्ट्रिकल ब्रांच के हैं तो ऑटोमेशन चैप्टर मिलेगा पाँचवें सेमेस्टर में, उसमें सभी के बारे में आपको टीचर्स जो है एक एक सेंसर को डिटेल करते हैं। मेडिकल एप्लीकेशन में भी optical fiber होता है, गैस्ट्रोस्कोप, ऑर्थोस्कोप, क्लाउडोस्कोप, ठीक है, फाइबरस्कोप, बहुत सारे स्कोप हैं। अभी मेडिकल टर्म है, मेरे को भी बहुत अच्छे से नहीं पता एक एक मेडिकल टर्म के यूज़ के बारे में, जो मेडिकल करते हैं वो ज़्यादातर इन सब चीज़ों को बताते हैं, बट हम लोग इतना डिटेल नहीं जाएंगे। मेडिकल एप्लीकेशन में ऊपर में दो तीन मेडिकल एप्लीकेशन हो गए वो काफ़ी है, लेकिन इतने टफ वर्ड्स हम लोग अभी यूज़ नहीं करेंगे। मैंने आप लिख दिया है, आपको अगर याद करना होगा तो आप याद कर सकते हैं, अदरवाइज आठ नंबर आप लीव कर सकते हैं, टफ वर्ड है। ऐसे एप्लीकेशंस तो और भरमार है, बट कितने हैं सब जो हम नहीं जानते वो एप्लीकेशन लेके कोई फ़ायदा नहीं है। तो चलिए, ये था एप्लीकेशन ऑफ optical fiber. तो यहाँ पर, यहाँ पर आपका पूरा का पूरा optical fiber मैंने कोशिश किया आपके सामने रखने का, ठीक है। optical fiber के पूरे डिटेल्स आ, मैंने पूरे टॉपिक को लेके आया। फिर भी कुछ अगर आपको दिक्कत होती है तो आ, आप हमें व्हाट्सएप पे भी बा-, बात कर सकते हैं। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं इस वीडियो को, अगर देखते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके अपना बात रख सकते हैं। चलिए, तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। Thank you, thank you very much.